Welcome to our channel Fantasy Fortune, India's leading fantasy sports channel. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Women's T20 World Cup 2024 PKW versus SLW Dream11 prediction की। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम रहने वाली है, सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो पूरी वीडियो देखिएगा, आपको मजा आने वाला है। So Pakistan women versus Sri Lanka women का ये मैच होने वाला है और मैच खेला जाएगा शारजा में, जहां पर पहला मैच ऑलरेडी खेला जा चुका होगा। अब शारजा में वैसे तो छोटी बाउंड्री होती है और रन्स देखने को मिलते हैं, लेकिन वुमेन्स मैचेस में यहां पर ज्यादा रन हमें देखने को नहीं मिले हैं। 10 मैच में जो यहां पर वुमेन्स के खेले गए हैं, एवरेज स्कोर सिर्फ 119 रहा है और दोनों टीम्स ऐसी हैं जो एवरेज टीम ही है, तो मुझे लगता है 130 रन तक का स्कोर खड़ा हो सकता है इस मुकाबले में। अगर हम बात करें रिसेंट मैचेस की भी, तो बहुत ज्यादा हाई स्कोरिंग मैचेस नहीं हुए थे। पाकिस्तान ने 89, उससे पहले यहां पर न्यूजीलैंड ने दो, एक सौ छब्बीस और 150 बनाए थे, बट ये काफी टाइम पहले ये मैचेस हुए थे। इन मैचेस में 14 विकेट स्पिनर्स ने और 16 विकेट फास्ट बॉलर्स ने निकाले थे, बट मुझे लगता है स्पिनर्स गेम में आ सकते हैं इस मैच में। बात करते हैं यहां पर हेड टू हेड की, तो 19 मुकाबले हुए, पाकिस्तान ने 10 मुकाबले जीते हैं और श्रीलंका ने जीते हैं यहां पर 9 मुकाबले। अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पे जरूर जुड़ जाना। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा, सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हमारे नाम के। आपको हमारे यूट्यूब चैनल Fantasy Fortune पर डेली 5 से 6 वीडियो मिल रही है, सारे बड़े से बड़े टूर्नामेंट आपके लिए कवर हो रहे हैं। सो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो बात कर लेते हैं Pakistan women versus Sri Lanka women playing 11 की। सो पाकिस्तान की तरफ से ओपन करेंगी मुनीबा अली गुल फिरोजा के साथ, सिदरा अमीन है, उमायमा सोहेल आपको खेलती हुई नजर आ सकती है, निदा दार, आलिया रियाज आपको खेलती हुई नजर आएंगी, सादिया इकबाल है, फातिमा सना, तूबा हसन, डायना बैग और नाशरा संधू आपको खेलती हुई नजर आ सकती हैं। श्रीलंका प्लेइंग 11 की अगर हम बात करें, श्रीलंका वुमेन की तरफ से चमारी आटापट्टू ओपन करेंगी विश्मी गुरुनारत्ने के साथ, फिर माधवी आ जाती हैं, हसीना परेरा आ जाती हैं, फिर यहाँ पर दिलहारिया खेलती हुई नजर आएंगी, नीलश्का डिसिल्वा आपको खेलती हुई नजर आएंगी, ए संजीवनी है, यहाँ पर यू प्रबोधनी है, राणा वीरा, सुगंधिका कुमारी और यहाँ पर प्रियदर्शनी आपको खेलती हुई नजर आ सकती हैं। तो भाई अभी आपके पास काफी अच्छा ऑफर आ रहा है एक्सचेंज 22 की तरफ से। सो नो लॉस लीग भी आ चुकी है यहाँ पर इन मैचेस में वर्ल्ड कप के लिए, और साथ के साथ अभी ऑफर भी चल रहा है डिपॉजिट ऑफर, तो जिसका फायदा आपने उठा लेना है। डिपॉजिट ऑफर की अगर हम बात करें तो ये 2 अक्टूबर से यानी कि और 3 अक्टूबर तक रहने वाला है। 3 अक्टूबर रात को 8 बजे तक ये ऑफर जो है वैलिड रहने वाला है। इसमें आपने प्रोमो कोड यूज कर लेना है डब्ल्यू कप 2024, और अगर आप 10 रुपए से लेके 25,000 तक कुछ भी डिपॉजिट करते हैं तो आपको 5% रियल कैश एक्स्ट्रा मिल जाएगा, प्लस 5% आपको एक्स्ट्रा बोनस भी मिल जाएगा। तो आप इस चीज का फायदा उठा लेना। और इससे भी बड़ी चीज जो एक्सचेंज 22 पे हो रही है वो है नो लॉस लीग स्टार्ट हो रही है वुमेन्स मैचेस में। अब इसमें आपने क्या करना है, टोटल आपको 15 मैचेस खेलने हैं। कौन से मैचेस खेलने हैं? 12 मैचेस वुमेन वर्ल्ड कप के अपने मर्जी के, और जो तीनों नॉकआउट मैचेस होने वाले हैं यानी कि सेमीफाइनल और फाइनल, ये तीनों मैचेस आपको खेलने, मस्ट है, वो आपको खेलने ही खेलने पड़ेंगे। बाकी बचे मैचेस में से आपने एटलीस्ट 12 मैचेस खेलने हैं तब आप एलिजिबल हो जाते हैं। तो टोटल आपको 15 मैचेस में इन्वेस्ट करना है। आपने कितना इन्वेस्ट करना है उसके ऊपर देख लेते हैं। तो मिनिमम आपको सौ रुपए इन्वेस्ट करना है और इसमें प्लेटफॉर्म फीस नहीं मानी जाएगी, बाय सेल में ये माना जाएगा। तो सौ रुपए का बाय सेल आप कर सकते हैं मिनिमम, या 500 का या 1000 का, ये तीन कैटेगरी इन्होंने बना दी है। तो अगर आप सौ रुपए एक मैच में इन्वेस्ट करते हैं बाय सेल का विदाउट जो प्लेटफॉर्म फीस है, आपने 15 मैच सपोज खेले, 15 मैच और 1500 रुपए आपके यानी कि 100 इंटू पंद्रह हो गए पंद्रह सौ रुपए। तो अगर आप 1500 के 1500 का भी लॉस हो गया तो यहां पर आपको कंपनी जो है कंपेंसेशन दे देगी पंद्रह सौ रुपए का। ऐसे ही अगर आप पांच सौ रुपए पर मैच इन्वेस्ट कर रहे हैं और यहां पर साढ़े सात हजार रुपए तक आपने टोटल खेला, तो जो भी आपका लॉस होगा वो कंपनी पे करेगी। इस केस में मैक्सिमम यहां पर मैक्सिमम पंद्रह सौ है, इस वाले केस में मैक्सिमम पांच हजार रुपए जो है अगर आपका लॉस होता है इतने अमाउंट का तो वो कंपनी आपको पे कर देगी Exchange 22। ऐसे ही अगर आप हर मैच में हजार रुपए इन्वेस्ट करते हैं और टोटल आपने पंद्रह हजार रुपए इन्वेस्ट कर दिए, तो अगर आपका लॉस हो जाता है तो दस हजार रुपए तक का जो कंपेंसेशन है वो कंपनी आपको पे कर देगी। तो बहुत ही शानदार ऑफर है, लॉस होने का तो सवाल ही नहीं उठता। वैसे भी Exchange 22 पे लॉस बहुत कम होता है, तो Exchange 22 पे नो लॉस लीग में जरूर पार्टिसिपेट कर लेना। आपका लॉस होता भी है तो वो जो है आपको Exchange 22 पे कर देगा कंपेंसेशन के तौर पे टूर्नामेंट खत्म होने पर। बाकी आप टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ सकते हैं और अगर आपके पास Exchange 22 ऐप नहीं है तो डाउनलोड कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फॉर्चून रेफर कोड है F O R T U N E, इसके थ्रू डाउनलोड कर लेना, केवाईसी वेरीफाई कर लो, आपको सौ रुपए का रियल कैश भी मिल जाएगा, आप उसी से ही खेलना भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो Exchange 22 ऐप ऐप जरूर डाउनलोड आपने कर लेनी है। तो बात करते हैं टॉप Dream11 पिक्स क्या रहेंगी पाकिस्तान वुमेन की तरफ से। तो पाकिस्तान वुमेन की तरफ से ओपन करेंगी मुनीबा अली गुल फिरोजा के साथ। मुनीबा अली की बात करें तो सात मैच में 133 रन है और स्मॉल लीग में best choice wicket keeping section से बन जाती है, तो मेरे हिसाब से मस्ट have विकल्प आपके लिए रहने वाली है। गुल फिरोजा की बात करें तो रिसेंट मैचेस में स्टार्ट तो मिला बट कन्वर्जन उतना नहीं आया, तीन मैच में अट्ठाईस रन है। अब क्योंकि ओपन करती है तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में अगर आपने रिस्क लेना है तो ही आप इन्हें ट्राई करना। फिर यहां पर वन डाउन आपको खेलती हुई नजर आ जाएंगी सिद्रा अमीन, दस रन, चौदह, सैंतीस, अट्ठाईस, चार, दस, पच्चीस, आपको बीस पच्चीस रन बनाकर दे सकती है। इस वेन्यू और हेड टू हेड में उतने अच्छे नंबर नहीं है तो रिस्की रहने वाली है, स्पेशली टेन वन कॉम्बिनेशन में अगर आप सेवन फोर में खेल रहे हैं तो आप फिर भी ट्राई कर सकते हैं। ओमाइमा सोहेल बहुत ही कम सिलेक्शन है, चार मैच में छह विकेट है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकती है और सिलेक्शन शायद इनका पांच परसेंट ही है और ये एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकती है आपके लिए स्मॉल लीग में, तो आपके लिए एक अच्छा विकल्प बन जाती हैं। फिर यहां पर आपको खेलती हुई नजर आ जाएंगी अगर हम बात करें इसके बाद आपको खेलते हुए नजर आएंगे निदा दार। निदा दार 16 मैच में 16 विकेट, 6 मैच में 3 विकेट, लेकिन ये बैटिंग करके देती हैं, बॉलिंग करके देती हैं, तो आपके लिए बेस्ट चॉइस बन जाती है कैप्टन वाइस कैप्टन की इस मैच में। फिर यहाँ पर आलिया रियाज आएंगी, 4 मैच में 37 रन, 3 मैच में 24 रन, उतने अच्छे नंबर नहीं है, एक आधा ओवर भी आपको करके देती हैं। सो बैटिंग फर्स्ट करते हुए ग्रैंड लीग में कंसीडर कर सकते हैं, स्मॉल लीग में रिस्की रहने वाली है। फिर यहाँ पर आ जाएंगी सा, सादिया इकबाल, 4 मैच में 6 विकेट हैं, रिसेंट फॉर्म अच्छी रही है, मेरे हिसाब से एक इंपॉर्टेंट विकल्प बन जाती है इस टीम से। फातिमा सना की बात करें, हेड टू हेड में 3 मैच में एक ही विकेट है, लेकिन इनका बैटिंग जो है वो एडवांटेज है, 17 रन, 20 रन, 27 रन, 37 रन। तो ये रिसेंट टाइम में बॉलिंग तो उतना अच्छा नहीं कर रही है, बट बैटिंग से अच्छा कंट्रीब्यूशन दे रही है, तो मेरे हिसाब से स्मॉल लीग में इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि कहीं ना कहीं से आपको ये पॉइंट्स दे सकती है फातिमा सना। फिर यहां पर आपको खेलती हुई नजर आ जाएंगी तुबा हसन, 6 मैच में 7 विकेट है, बट रिसेंट फॉर्म देखें तो 1 विकेट 0 1 0 0 0 2, तो रिसेंट फॉर्म उतनी अच्छी नहीं है, बट हेड टू हेड में नंबर अच्छे हैं, तो ग्रैंड लीग में कंसीडर कर सकते हैं। अगर आप पाकिस्तान के फेवर में टीम बना रहे हैं तो आप इन्हें बॉलिंग फर्स्ट करते हुए ट्राई कर सकते हैं। डायना बैग की बात करें, 5 मैच में 3 विकेट ही हैं, प्लेयर अच्छी है, बट प्रॉब्लम यह है कि इनके 4 ओवर कंफर्म नहीं रहते हैं, तो स्मॉल लीग में तो रिस्की ही रहने वाली है। फिर यहां पर आपको खेलती हुई नजर आ जाएंगी नाशरा संधू, 6 मैच में 5 विकेट, 3 में 2 विकेट, अच्छा कर सकती हैं, और अगर पहले बॉलिंग आती है तो मेरे हिसाब से विकेट निकालने चाहिए इनको इस मैच में, और एक अच्छा विकल्प आपके लिए बन जाती है। बात कर लेते हैं, कुछ खिलाड़ी आपको दिख जाते हैं बेंच पे खेलती हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं। बात करते हैं स्टार्टिंग और डेथ ओवर की, तो स्टार्टिंग में फातिमा सना और डायना बेग आपको नजर आएंगी, डेथ में आपको फातिमा सना, निदा दार और नाशरा संधू नजर आ सकती हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर श्रीलंका वुमेन SLW की तरफ से टॉप Dream11 पिक्स आपके लिए क्या रहने वाली है। उससे पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है सो प्लीज लाइक जरूर करना और कमेंट करके ये जरूर बताना आपके हिसाब से बेस्ट कैप्टन की चॉइस क्या रहने वाली है, और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो यहां से आटापट्टू ओपन करेंगी गुना रत्ने के साथ। आटापट्टू 13 मैच में 275 रन है, 3 मैच में वेन्यू पे अच्छे नंबर है, 75 रन है यहां पर 3 मैच में, और 275 रन है हेड टू हेड में। आपको जरूरत आने पर बॉलिंग भी करके देती हैं, तो कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत अच्छी चॉइस बन जाती है इस मैच की। गुना रत्ने रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छी तो नहीं है, बट आपको 10-20 रन बनाकर दे सकती है, so only for grand league. Small league में एक खिलाड़ी रिस्की रहने वाली है। फिर यहां पर आपको माधवी नजर आएंगी समर विक्रमा, 7 मैच में 113 रन है, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, आपको 20-25 रन बनाकर दे सकती है, सो बैटिंग सेक्शन से एक बुरा विकल्प आपके लिए नहीं है। फिर यहां पर आएंगी हंसिनी परेरा, 11 मैच में 128 रन है, 2 में 21 रन है, ठीक ठाक नंबर है। एक इनिंग इन्होंने अच्छी खेली है रिसेंट टाइम में, जो 43 रन बनाए हैं, आपको जरूरत आने पर एक आधा ओवर करके दे सकती है, बट स्टिल स्मॉल लीग के लिए थोड़ा रिस्की रहने वाली है।
यहाँ पर कविशा दिलहारी आएंगी जो बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकती है। छह मैच में आठ विकेट है इनके हेड टू हेड में। अगर आप निदादार या आटापट्टू यही सबकी कैप्टन वाइस कैप्टन होने वाली है, आपने कुछ अलग ट्राई करना है, तो दिलहारी एक और विकल्प आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन का बन सकती है। फिर आती है डिसिल्वा, नौ मैच में 130 रन है, आपको लोअर ऑर्डर में थोड़े रन बनाकर दे सकती है, बट स्मॉल लीग में मेरे हिसाब से थोड़ा रिस्की रहने वाली है। फिर यहाँ पर आएंगी संजीवनी, मेरे हिसाब से विकेट कीपिंग सेक्शन से जो बेटर विकल्प है वो मुनीबा अली ही है। इनको अगर आपने ट्राई करना है so only for grand league, अगर 10 टीम लगा रहे हैं तो एक आदि में इनको रख सकते हैं, अदरवाइज मुनीबा अली बेटर विकल्प मुझे नजर आ रही है। फिर यहाँ पर प्रबोधनी आ जाती है, ग्यारह मैच में नौ विकेट, एक मैच में दो विकेट इस वेन्यू पे, रिसेंट फॉर्म अच्छी है तो मेरे हिसाब से इस टीम से इंपॉर्टेंट बॉलर बन जाती हैं। फिर यहां पर आपको खेलती हुई नजर आएंगी राणा वीरा। राणा वीरा तीन मैच में छह विकेट, नौ में ग्यारह विकेट, रिसेंट फॉर्म देंगे, एक विकेट एक विकेट, एक दो दो दो, हर तरीके से अच्छा विकल्प है और इनका सिलेक्शन बहुत कम है, तो आपके लिए इस मैच की एक बहुत अच्छी ट्रम्प कार्ड पिक बन सकती है, सो ध्यान रखना है राणा वीरा का। सुगंधिका कुमारी की बात करें, ग्यारह में जो है दस विकेट हैं, तीन मैच में इस वेन्यू पे अच्छे नंबर नहीं है बट सिलेक्शन हाई है, अपने दिन पे अच्छा कर सकती है, तो बॉलिंग फर्स्ट करते हुए बुरा विकल्प नहीं है इस टीम से। फिर यहाँ पर प्रियदर्शनी आ जाती है, दो मैच में एक विकेट है, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में रिस्की रहने वाली है। आपको कुछ खिलाड़ी दिख जाती हैं बेंच पे खेलती हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं। बात कर लेते हैं स्टार्टिंग और डेथ ओवर की, तो स्टार्टिंग में प्रमोदनी और यहाँ पर सुगंधिका कुमारी नजर आएंगी, डेथ में आपको प्रबोधनी, यहाँ पर रनावीरे और यहाँ पर कुमारी नजर आ सकती हैं। अब बात कर लेते हैं best captain vice captain choice यहां पर Pakistan women versus Sri Lanka women match की। सो स्मॉल लीग में आटापट्टू निदादार यही बेस्ट चॉइस रहेंगी, कुछ अलग ही ट्राई करना है आउट ऑफ the box तो फिर दिलारी या संधू को कर सकते हैं। ग्रैंड लीग की बात करें, फातिमा सना, सिदरा इकबाल, यहां पर मुनीबा अली और प्रबोधनी को आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। विनर प्रेडिक्शन की बात करें तो दोनों टीम्स अच्छी हैं और मोस्टली हेड टू हेड इनका अच्छा रहता है, लेकिन अगर हम वार्म अप मैच की बात करें तो पाकिस्तान वुमेन काफी बेकार करके आ रही है। वहीं अगर हम बात करें एस एल डब्ल्यू यानी कि श्रीलंका वुमेन, वो वार्म अप मैचेस में अच्छा करके आ रही है, तो फॉर्म साथ है श्रीलंका के, सो मुझे लगता है ये वाला मैच श्रीलंका को विन करना चाहिए। आपकी क्या राय है कमेंट करके अपनी राय जरूर बताइएगा। चलिए अब क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की team.
Women's T twenty world cup P K W versus S L W dream eleven team, चलिए डिस्कस करते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने मुनीबा अली को लिया है। बैटिंग सेक्शन से अगर हम बात करें सो एच माधवी को लिया है। यहाँ पर आप गुलफिरोजा, सिद्रामीन या डिसिल्वा को भी ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें सो आटापट्टू, निदादार, दिलहारी और यहाँ पर सना को लिया है। उमायमा सोहेल आपके लिए एक अच्छी डिफरेंशियल पिक साबित हो सकती है, उनको भी कंसीडर कर सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन से यहाँ पर इकबाल को लिया है, प्रबोधनी को लिया है, हमने एस कुमारी को लिया है, संधू को लिया है और सिलेक्शन बहुत कम है राणा वीरे का तीन परसेंट सिलेक्शन है, बट मैंने उन्हें अपनी टीम में रखा है, तो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। कैप्टन मैंने इस मैच में निदादार को किया है, वाइस कैप्टन मैंने किया है चमारी आटापट्टू को, तो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम।
बात कर लेते हैं अगर आप लोग खेल रहे हैं सेवन फोर कॉम्बिनेशन में, तो सेवन फोर कॉम्बिनेशन की हमारी टीम ये बन जाती है जिसमें तीन बैट्समैन खिलाना जरूरी होता है बैटर, तो हमने तीन बैटर को ले लिया, तीन बॉलर, चार ऑलराउंडर हमने इस कॉम्बिनेशन में ट्राई करे हैं। बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो पहली जो Dream11 grand league team आपके लिए बन जाती है उसमें हमने यहाँ पर निदा दार को कैप्टन किया, दिलारी को वाइस कैप्टन किया है। बात करते हैं नेक्स्ट कॉम्बिनेशन की। सो नेक्स्ट कॉम्बिनेशन में हमने यहाँ पर लिया है आटापट्टू को कैप्टन किया, दिलारी को हमने वाइस कैप्टन किया है। एक और जो कॉम्बिनेशन आपके लिए क्रिएट किया है उसमें हमने निदा दार को कैप्टन किया और फातिमा सना को वाइस कैप्टन किया हुआ है। तो आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से best choice captain vice captain कौन होने वाली है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। All the best guys.